आप सभी को मेरी नमस्ते और जय हिंद। मेरा नाम Abhas Saini है, Verbal Maths By Abhas Saini में आप सभी का स्वागत है। क्वेश्चन नंबर वन ओपन करिए चैट बॉक्स और सॉल्व करिए। टाइम नोट करो कितने सेकंड्स में होता है, होता ही नहीं होता। फिर कमेंट सेक्शन में बताना कि हो गया, अगर नहीं हुआ तो भी एक्सेप्ट करिए कि नहीं हुआ, ठीक है। सवाल मैं पढ़ के बता रहा हूं, मैं सॉल्यूशन बताता हूं। सवाल है, एक शॉपकीपर ने क्या किया, चना दाल और मूंग दाल को मिक्स कर दिया थ्री रेशियो टू में, ठीक है। रेट ऑफ मूंग दाल जो है वो फोर हंड्रेड है और चना दाल है वो टू फिफ्टी है। उसने क्या किया, मिक्सचर को ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पर बेचा, लेकिन उसने फॉल्टी वेट मशीन, मतलब चीटिंग भी कर रहा है, फॉल्टी वेट मशीन यूज कर रहा है जिसके अंदर एट हंड्रेड ग्राम दिखा रहा है वन केजी की जगह, मतलब देने चाहिए वन केजी लेकिन दे रहा कितना है एट हंड्रेड ग्राम्स। तो जो नेट प्रॉफिट है वो इतना हो रहा है। तो बताओ point eight x percent of thirty two, यानी एक्स की वैल्यू निकालनी है। अब देखो आप, अगर मैं आपको बोलूं कि ना तो इसमें इस रेशियो की कोई वैल्यू है ना इन प्राइस की कोई वैल्यू है, सीधी सी बात है कि पहले प्रॉफिट ट्वेंटी परसेंट होता था, यानी कि सिक्स बाय फाइव, फाइव पे एक रुपीस का वन का प्रॉफिट होता था, फाइव पे वन यूनिट का, और बाद में एक प्रॉफिट और जुड़ गया चीटिंग से कि भाई जेब से आठ सौ जा रहे हैं और पैसे वन थाउजेंड के मिल रहे हैं, यानी आपने बोल दिया ठीक है, यानी फाइव और फोर, यानी आप इसको काट सकते थे, और यहां पे टू और थ्री, यानी जो ओवरऑल प्रॉफिट है ना वो ट्वेंटी परसेंट की जगह दो पे एक का प्रॉफिट है, यानी फिफ्टी परसेंट है, और जिसकी वैल्यू दे रखी है एक्स प्लस टेन परसेंट, यानी एक्स की वैल्यू हो गई फोर्टी परसेंट, और आपको दे रखा है पॉइंट एट, यानी कि point eight into forty percent of thirty two hundred, यानी कि ये कितना आ गया बत्तीस परसेंट ऑफ बत्तीस सौ, बत्तीस का स्क्वायर वन जीरो टू फोर। फिर से बताता हूं, देखिए इसमें सारा डेटा, ये जितना भी डेटा है ना, इसका कोई यूज नहीं है, ठीक है, रिडंडेंट है। आप सीधा बोलोगे कि देखिए भाई साहब, पहले प्रॉफिट हो रहा था ट्वेंटी परसेंट का, यानी कि पांच यूनिट पे एक का प्रॉफिट हो रहा था, बाद में एक चीटिंग की वजह से प्रॉफिट और ऐड हो गया कि भाई जेब से एट हंड्रेड ग्राम जा रहे हैं, पैसे वन थाउजेंड ग्राम के मिल रहे हैं, यानी आप इसको फाइव बाय फोर भी कह सकते हो, फाइव से फाइव काट सकते हो और इसको भी काट सकते हो टू और थ्री, यानी कि आप सीधा कह सकते हैं कि दो पे एक का प्रॉफिट है, यानी कि फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट है। फिफ्टी की वैल्यू x प्लस टेन दे रखी है आपको, यानी x की वैल्यू फोर्टी हो गई, और आपसे बोल रहा है कि पॉइंट एट एक्स यानी कि थर्टी टू परसेंट ऑफ थर्टी टू निकाल हंड्रेड निकालने के लिए बोल रहा है, परसेंटेज से परसेंटेज से दो जीरो चले गए, थर्टी टू का स्क्वायर है वन जीरो टू फोर।
अगर ये कर लिया तो ये वाले क्वेश्चन आपको, इसके लिए मैं दे रहा हूं आपको डेढ़ मिनट। अगर आप डेढ़ मिनट में कर लेते हैं तो कमेंट सेक्शन में एक्सेप्ट कर लेना कि हो गया, नहीं हुआ तो अब आगे बताते हैं। देखो जो पढ़ाया उसी में थोड़ा सा एड ऑन कर दिया। क्या कर दिया, एक शॉपकीपर क्या है वो हंड्रेड केजी राइस जो कि टेन पर केजी के हिसाब से सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट पर खरीदता है। ओके, तो उसने हंड्रेड में से एक्स केजी तो डिसऑनेस्टी से बेच दिए। क्या किया, 900 grams of the rice at one KG, इस तरीके से बेच रहा है वो, ठीक है, ये भी बात ठीक है। लेकिन लेटर उसको रियलाइज हुआ, उसको मिस्टेक अपनी रियलाइज हुई, तो उसने क्या किया, जो बचे हुए बचे हुए पचास बचे हुए जो हैं उसको फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट पर बेच दिया और तोला भी बिल्कुल सही, ठीक है। अब वो बोल रहा है so that he earns only the profit he decided to earn. अच्छा देखो सिंपल सी बात आपको बताता हूं मैं, पहले कहना क्या चाह रहा है, पहले बोल रहा है कि इतने किलो बेचना चाह रहा है, ठीक है, राइस, और दस रुपए पर केजी के हिसाब से जिसपे उसको सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट पे बेचना है। देखो सवाल कुछ और है, शुरू की लाइन में थोड़ी अच्छे से लिख सकते थे, ढंग से नहीं लिखी हुई लैंग्वेज, मुझे थोड़ा सा बताना पड़ेगा कि दस रुपए के हिसाब से उसने खरीदी लेकिन उसको बेचना है सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट पर, लेकिन वो कर क्या रहा है आप देखो, सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट पे नहीं बेच रहा, मतलब दो केस है, sixty percent profit plus cheating. एक तो ये केस है कि सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट प्लस चीटिंग, और दूसरे केस में सीधी सीधी, ये तो एक केस हो गया, दूसरे केस में सीधा सीधा फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट पे बेच रहा है। यानी पहले केस में ओवरऑल प्रॉफिट अगर मैं निकालूं तो वो क्या है, आप बोल रहे हो सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट का मतलब है पांच की चीज आठ में बेच रहा है, सिक्सटी परसेंट का मतलब है थ्री बाय फाइव, यानी पांच पे तीन का प्रॉफिट, तो पांच की चीज आठ में बेच रहा है, पहला पॉइंट। दूसरा चीटिंग भी कर रहा है भाई, जेब से नौ सौ जा रहे हैं, पैसे हजार के आ रहे हैं, यानी कि टेन बाय नाइन, तो आपने बोल दिया यहाँ पे टू आ गया, यानी कि यहाँ पे ओवरऑल सिक्सटीन बाय नाइन, यानी अगर मैं प्रॉफिट की बात करूं तो सात का प्रॉफिट है अपॉन नौ, यानी सेवन हंड्रेड बाय नाइन परसेंट, ये इसका पहला प्रॉफिट है। यानी फिर से देख लो आप, फिर से देख लो, फिर से अगर मैं रफ में बताना चाहूं तो अगर इसने डिसाइड किया था कि सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट होगा, लेकिन इसके साथ चीटिंग कर रहा है, तो ओवरऑल प्रॉफिट कितना है, सिक्सटी परसेंट का मतलब है पांच की चीज आठ में, और जो चीटिंग थी वो ये था कि पैसे दस के मिल रहे हैं लेकिन जेब से जा रहे हैं नौ, तो आपने बोल दिया अगर इसको हम निकालेंगे तो सिक्सटीन बाय नाइन, यानी कि नौ पे सात का प्रॉफिट, यानी सेवन बाय नाइन, और अगर परसेंटेज को अगर मैं लिख दूं भाई सात सौ बाय नौ परसेंट, ये प्रॉफिट है मेरा पहले केस में, और दूसरे केस में ये प्रॉफिट है, यानी पहले केस में सेवन हंड्रेड बाय नाइन, दूसरे केस में ये। तो आप अगर ध्यान से देखें ना तो इसमें आप सीधा सीधा एलिगेशन लगा सकते हो कि पहले का प्रॉफिट है सेवन हंड्रेड बाय नाइन परसेंट दूसरे का प्रॉफिट है पचास परसेंट, और ओवरऑल प्रॉफिट जाता कितना था, सिक्सटी परसेंट। तो आप इसको नौ गायब भी कर सकते हो, इसको नौ से मल्टीप्लाई करके फाइव फोर्टी लिख सकते हो, और इसको नौ से मल्टीप्लाई करके फोर फिफ्टी लिख सकते हो। यहां पे दूरी कितनी आ गई नाइनटी, यहां पे दूरी कितनी आ गई सिक्सटीन, यानी कि ये सिक्सटीन और यहां पे नाइन का वेट है, यानी पहले नौ यूनिट ये वाला जो है वो नौ यूनिट बेचा जा रहा है, बाद में बिना चीटिंग के सोलह यूनिट बेचा जा रहा है, यानी टोटल पच्चीस यूनिट बेचा जा रहा है जिसकी वैल्यू है हंड्रेड केजी। तो इसने पूछा क्या है, find the value of X, यानी कि पहले कितना बेचा जा रहा था, यानी नाइन यूनिट की वैल्यू। तो यहाँ पे पच्चीस की वैल्यू हंड्रेड है, तो एक की वैल्यू चार केजी, तो नाइन की वैल्यू थर्टी सिक्स। फिर से देखो, फिर से देखो, फिर से देखो, आप बहुत ही ध्यान से देखना, देखो ध्यान से देखो आप, let me explain once again. ऐसा है, बहुत ही सिंपल तरीके से बताते हैं। सौ में से एक्स को बेच रहा है चीटिंग के साथ और बचे हुए को रिमेनिंग को बेच रहा है विदाउट चीटिंग, लेकिन पचास परसेंट पे। वो चाहता था सौ के सौ पे, सौ किलो पे सिक्सटी परसेंट का प्रॉफिट हो, लेकिन यहां पे इसने क्या किया, सिक्सटी परसेंट के साथ चीटिंग कर दी। तो एक तो ये प्रॉफिट और ये प्रॉफिट ओवरऑल ये था, ये चाहता था। तो ये जो सिक्सटी प्लस, मतलब कि अगर मैं ध्यान से देखूं तो पहले मैंने इसको निकाला तो पांच की चीज आठ में और टेन बाय नाइन, क्योंकि नौ सौ ग्राम जेब से जा रहा है, दस वन थाउजेंड ग्राम के पैसे मिल रहे हैं, यानी इसका आपका था सिक्सटीन बाय नाइन, यानी कि इसको अगर हम ध्यान से देखें तो seven by seven hundred by nine percentage, यानी ओवरऑल क्या हो रहा है, एक्स पे और ये रिमेनिंग है मान लो, इस पे seven hundred by nine percent profit, remaining को बेचा पचास परसेंट प्रॉफिट, और वैसे कितना चाहिए सिक्सटी परसेंट। तो आप इसका नाइन हटा के नौ से मल्टीप्लाई कर दो तो फाइव फोर्टी, इसको कर दोगे फोर फिफ्टी। यहां पे, यहां पे दूरी जो है मेरी, ये मेरी आ गई थी नाइनटी और ये आ गई थी वन सिक्सटी, यानी कि नाइन और सिक्सटीन का रेशियो है। तो टोटल पच्चीस यूनिट की वैल्यू थी हंड्रेड केजी, तो एक की वैल्यू थी चार केजी, तो नाइन की वैल्यू पूछी थी जो थी थर्टी सिक्स केजी। I hope आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ही बढ़िया है। जो कंसेप्ट पहला था वो भी यूज हुआ, प्लस एलिगेशन को जोड़ दिया, ठीक है। अगर शॉर्ट वीडियो करा रहा हूं, आपको पता है कि शॉर्ट वीडियो करा रहा हूं तो ऐसे ही टाइम नहीं निकाल रहा मैं, ठीक है। प्रीवियस ईयर वाली चीजें तो ऑलमोस्ट सभी कर लेते हैं, ये कुछ एक्स्ट्रा रहता है, आप सब बच्चे नोट्स में उतार लो अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो A B M N natural number है, A is greater than one, B is greater than one, A की पावर m, B की पावर n को ऐसे लिख रखा है। तो largest possible value of n minus m, यानी n माइनस एम की लार्जेस्ट पॉसिबल वैल्यू, यानी n बड़े से बड़ा चाहिए, m छोटे से छोटा चाहिए, n बड़े से बड़ा, m छोटे से छोटा। सबसे पहले देखो 144 को कैसे लिख सकते हो, आपने बोला 12 का स्क्वायर यानी कि 2 का स्क्वायर इंटू थ्री की पावर दो, यानी कि 2 की पावर फोर इंटू थ्री का स्क्वायर। अब ये जो लिखा हुआ था यानी a की पावर m, a की पावर m इंटू b की पावर n को 2 की पावर फोर इंटू थ्री की पावर टू वन फोर्टी फाइव, यानी मैं इसको लिख सकता हूं चार पंजे बीस, दो, चार चौक सोलह और छह, अठारह, फाइव एट्टी हो गया मेरे ख्याल, चार एक चार फाइव एट्टी, हाँ ठीक है, यानी टू की पावर फाइव एट्टी और थ्री को लिखोगे तो टू नाइनटी। तो अब आपने बोल दिया ये चीज तो सारे कर लेंगे, यहां तक हमने कर लिया था। अब इसके बाद 90% बच्चों की इसमें सिली मिस्टेक हो जाएगी, सिली 90 से भी ज्यादा हो सकते हैं, कम नहीं हो सकते, ये मेरा एक्सपीरियंस कहता है। देखो क्या करना है, आपने बोला अगर मैं ध्यान से देखूं n को बड़े से बड़ा, n आपने बोल दिया ठीक है मैं n को 580 ले लेता हूं, आपने बोला कोई बात नहीं। अब आप क्या करोगे, m को 290 ले लोगे, गलत है ये चीज, यही गलत हो गई, यही गलत हो गई। आपने जैसे ही ये मार्क किया ये सिली, ये गलत है सिली, क्योंकि इसने बोला है ये सब नेचुरल नंबर है, ये सब नेचुरल नंबर है। तो एक बात बताओ, इस पूरे को मैं कोई नंबर बोल दूं, बोल देता हूं x, तो ये ऐसे लिख सकते हो कि 2 की पावर, ऐसे लिख दो 2 की पावर 580 इंटू कोई भी नंबर है x की पावर 1 है। भाई किसने कहा, कहां लिखा है कि प्राइम नंबर है, ए और बी प्राइम नंबर है, कहां लिखा है, नहीं लिखा। तो यहां पे आप x की पावर 1 कर दो, कोई भी बड़ा नंबर आएगा इसको सॉल्व करेंगे, कोई भी बड़ा नंबर आएगा वो x है। तो जैसे ही आपने किया तो आपने बोल दिया लार्जेस्ट नंबर यानी n को ले लिया 580 और m को ले लिया 1, यानी कि 579 इज द आंसर। ये आंसर है क्वेश्चन।